हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल आप सभी के डियर स्टूडेंट्स। NAVDEEP SIR की फिजिक्स की क्लास में आप सभी का स्वागत है प्यारे बच्चों। तो देखिए बच्चों, अपने जो CHAPTER 8 था वो कंप्लीट हो चुका था और आज अपने इसके बुक के क्वेश्चन करने जा रहे हैं सारे। तो इसमें मैं सभी बहुचयनात्मक और अति लघुत्तरात्मक प्रश्न आपको करवाऊंगा। तो इसमें वो वो वाले क्वेश्चन करवाऊंगा जो आपके, अ, जो 60% सिलेबस के अकॉर्डिंग अपने चैप्टर किया है, बस वो वाले क्वेश्चन, यानी जो इसमें कवर होते हैं जितना आपने 60% कवर चैप्टर किया है, ठीक है। बाकी क्वेश्चन अपने नहीं करेंगे। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो एक नई एनर्जी के साथ। तो देखिए बच्चों, <clears throat> पहला जो क्वेश्चन है वो मैंने डाल दिया है इसमें, लेकिन ये क्वेश्चन आपकी, अ, जो अब चैप्टर है इसमें नहीं है, तो इसको एक बार नहीं करेंगे। अपने चैप्टर, अ, क्वेश्चन नंबर सेकंड से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये ऑप्शन वाले MCQ क्वेश्चन है, बहुचयनात्मक जिसको आप कह देते हो। तो इसमें आपको एक चीज़ मैं ये बता दूं कि इन क्वेश्चंस में कई चीज़ें ऐसी हैं जो चैप्टर में नहीं है लेकिन क्वेश्चन में है। और पिछली बार मैंने अर्धवार्षिक पेपर थे ना, जब उसमें कोई क्वेश्चन ऐसे देखे थे, इस चैप्टर के दो क्वेश्चन ऐसे आए थे कि जो आपके क्या हैं यहाँ से पूछे हुए थे पीछे से, ठीक है। तो आपको ज़रूरी नहीं है, आप इस पर ऑब्जेक्शन नहीं उठा सकते कि सर हमारी बुक में क्वेश्चन नहीं है, मतलब चैप्टर में नहीं है, तो अपने कैसे करें। तो जो चीज़ें आपको क्वेश्चन में नहीं सीखने को मिलती हैं वो आप क्वेश्चंस में नहीं सीखो, ठीक है। तो स-, सबसे पहले है अतिचालक पदार्थों के लिए चुंबकीय प्रवृत्ति यानी काई का मान अतिचालक पदार्थों के लिए क्या होता है। तो अपने पास अलग-अलग पदार्थों के लिए अपने को नहीं पता भी क्या होता है, तो अपने को यहाँ से याद रखना अब डायरेक्ट आपको, ठीक है। तो अतिचालक आपको पता है काई एम बराबर म्यू आर माइनस वन होता है, ठीक है। ये काई का सूत्र है। क्या होता है, म्यू आर माइनस वन होता है काई मीडियम के लिए जो होती है। तो अतिचालक पदार्थों के लिए म्यू आर क्या होता है, जीरो के बराबर होता है। तो काई एम बराबर जीरो माइनस एक और माइनस एक। तो आपको एक चीज हमेशा याद रखनी है कि अतिचालक पदार्थों के लिए जो चुंबकीय प्रवृत्ति है वो क्या होती है, माइनस एक होती है, मतलब नेगेटिव होती है। आपको इतनी बात याद रखनी है, ठीक है। ये यहाँ क्वेश्चन में आया, पहली बार चैप्टर में ये चीज नहीं आई हुई है, तो आपको यहीं से डायरेक्ट याद रखनी है ये वाली चीज। अब फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुक्त आकाश की चुंबकीय प्रवृत्ति क्या होती है। तो मुक्त आकाश यानी फ्री स्पेस की, तो मुक्त आकाश के लिए क्या होता है, काई एम बराबर म्यू आर माइनस वन। तो काई एम बराबर वन माइनस वन, मुक्त आकाश के लिए म्यू आर का मान क्या होता है, वन होता है। म्यू आर यहाँ पर क्या होता है, आपेक्षिक चुंबकशीलता, ठीक है। और जो अपने आपेक्षिक विद्युतशीलता भी पड़ी थी उसमें जो एप्सिलॉन आर आया था उस वो भी मुक्त आकाश के लिए क्या होता है, उसका मान एक होता है, या निर्वात के लिए आप कह सकते हो। तो काई एम बराबर वन माइनस वन जीरो, तो मुक्त आकाश की चुंबकीय प्रवृत्ति जीरो। इसका मतलब क्या है, चुंबकीय प्रवृत्ति जीरो होने का मतलब, अ, जो मुक्त आकाश है, हवा है, वो खुद चुंबक नहीं बन सकती।
ठीक है ना। चुंबकीय प्रवृत्ति अपने को बताती है कि कोई पदार्थ कितना अच्छा चुंबकीय व्यवहार प्रदर्शित करता है। तो जो मुक्त आकाश है वो ऐसे नहीं भी चुंबक बन जाएगा, उसमें चुंबकीय गुण उत्पन्न हो जाएँगे, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर कि चुंबकीय प्रवृत्ति का मान ऋणात्मक और अल्प होता है। तो आपको मैंने अभी बताया है कि चुंबकीय पदार्थों के ऊपर अतिचालक पदार्थों के लिए नेगेटिव होता है। तो यहाँ पर आपको ये फिर से एक नया क्वेश्चन आ गया है, ठीक है। तो अब आपको एक चीज मैं यहाँ पर ये बता दूँ कि जो आपके पास प्रतिचुंबकीय पदार्थ है इसके लिए नेगेटिव होता है। अनुचुंबकीय पदार्थों के लिए लगभग एक के बराबर या एक से थोड़ा बहुत ज्यादा होता है, और लौह चुंबकीय पदार्थों की चुंबकीय प्रवृत्ति बहुत ज्यादा होती है। तो आप चुंबकीय प्रवृत्ति को इसके नाम से याद रख सकते हो कि कोई पदार्थ कितना अच्छा चुंबक बन सकता है वो उसकी चुंबकीय प्रवृत्ति होती है, और यह इस बात पर निर्भर करती है कि आपका पदार्थ कैसा है। प्रतिचुंबकीय के लिए इसका मान नेगेटिव होता है क्योंकि वो चुंबक बन ही नहीं सकता, उल्टा चलता है वो, ठीक है। भी चुंबकीय क्षेत्र से क्या होता है, वो प्रतिकर्षित होता है। अनुचुंबकीय थोड़ा सा आकर्षित होता है तो उसकी थोड़ी बहुत होती है, एक, एक के करीब होती है, लगभग एक के आसपास, ठीक है। और अगर आपको क्या है कि कोई पदार्थ आपका बिल्कुल है ही आ, मतलब लौह चुंबकीय है, तो उसकी चुंबकीय प्रवृत्ति का मान काफी ज्यादा होता है। फिर नेक्स्ट है, पदार्थ की आपेक्षिक पारगम्यता एक पॉइंट जीरो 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 एक है तो पदार्थ होगा। फिर किसी पदार्थ की आपेक्षिक पारगम्यता, तो आपेक्षिक पारगम्यता और चुंबकशीलता एक दूसरे से रिलेटेड आपको पता है काई एम बराबर म्यू आर माइनस वन है। तो आप देखो कि अगर इस फॉर्मूले में अपने म्यू आर का मान ज्यादा रखेंगे तो काई एम का मान भी ज्यादा आएगा, ठीक है। तो अब आप इसको इस प्रकार याद रख सकते हो कि जिस प्रकार म्यू आर का मान होता है वैसे ही काई एम का मान साथ साथ चेंज होता है। तो अब आप देखो कि एक के आसपास मैंने आपको किसके लिए बताया अभी ऊपर वाले क्वेश्चन में, अनुचुंबकीय पदार्थों के लिए, तो mu R greater than one अनुचुंबकीय पदार्थों की, अनुचुंबकीय पदार्थ की विशेषता है। अगर आपके पास म्यू आर क्या आ जाए, very very greater than one आ जाए, यानी एक से बहुत बड़ा, सौ, डेढ़ सौ, पांच सौ, सात सौ ऐसे आ जाए, तो इसका मतलब भी वो वाला पदार्थ आपका क्या है, लौह चुंबकीय पदार्थ है, ठीक है। और अगर नेगेटिव आ जाए तो वो पदार्थ कैसा है आपके पास, वो पदार्थ आपका प्रतिचुंबकीय पदार्थ आप कह सकते हो। फिर चुंबकीय क्षेत्र में से में से किससे अन्योन्य क्रिया नहीं करता चुंबकीय क्षेत्र निम्न में से, तो चुंबक से चुंबकीय क्षेत्र देखो अन्योन्य क्रिया मतलब, अन्योन्य क्रिया का मतलब होता है भाई वो उस पर कोई प्रभाव डालता है या नहीं डालता उस चीज पर, जो चीज उसके पास लाएँगे, अन्योन्य क्रिया का मतलब ये होता है, ठीक है। तो अब आप देखो कि अगर चुंबकीय क्षेत्र में कोई चुंबक लाओगे उस पर प्रभाव पड़ेगा, आप कहोगे कि हाँ चुंबकीय बल लगेगा। अगर बी चुंबकीय क्षेत्र है तो F is equal to Q V B, वहां पर बल लगता है क्यू वी क्रॉस बी। अब नेक्स्ट है त्वरित चुंबक से, अगर मान लो तेज गति से चुंबक लाएँ तो चुंबक है तो चुंबकीय क्षेत्र उस पर बल लगाएगा ही लगाएगा।
फिर तीसरा है स्थिर आवेश से, तो स्थिर आवेश का खुद का चुंबकीय क्षेत्र होता है? नहीं होता। वो चुंबक की तरह व्यवहार करता है? नहीं करता। तो स्थिर आवेश का खुद का ओनली विद्युत क्षेत्र होता है, तो उस पर कोई प्रभाव नहीं करेगा वो। और चल विद्युत आवेश, चल मतलब गतिमान आवेश पर, तो गतिमान पर तो आपको पता ही है अभी चुंबकीय क्षेत्र बल लगाता ही है, तो ए ब और द तीनों पर ये क्या है, बल लगाता है, जबकि स्थिर आवेश पर चुंबकीय क्षेत्र बल नहीं लगाता, मतलब इससे कोई क्रिया नहीं करता। आप स्थिर आवेश को चुंबकीय क्षेत्र में लाके रख दो स्थिर, तो उस पर कोई बल कार्य नहीं करेगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, स हो जाएगा। ठीक है, फिर नेक्स्ट है प्रतिचुंबकत्व का कारण है इलेक्ट्रॉनों की कक्षीय गति, चक्रण गति, युग्मित इलेक्ट्रॉन या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें क्या आ जाएगा, इलेक्ट्रॉन की कक्षीय गति। प्रति आप यहाँ पर देखो कि प्रतिचुंबकीय का गुण आरोपित चुंबकीय क्षेत्र और इलेक्ट्रॉन की कक्षीय गति की अनन्य क्रिया द्वारा प्राप्त होता है। प्रतिचुंबकत्व क्या होता है कि जब आप क्या करते हो, प्रतिचुंबक पदार्थ वो होते हैं जिनके बाह्य कोश में क्या होता है, सभी इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, युग्मित होते हैं, अयुग्मित कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होता, तो इस कारण उनका नेट जो चुंबकीय आघूर्ण है वो क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। और वो जीरो किसके कारण होता है, इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, कक्षों में घूमते हैं उसके कारण। ठीक है, फिर नेक्स्ट है प्रतिचुंबकीय पदार्थों का चुंबकीय आघूर्ण क्या होता है। तो प्रतिचुंबकीय पदार्थों का चुंबकीय आघूर्ण आपके पास क्या होता है, शून्य होता है। आपको मैंने अभी बताया कि क्या होता है, उनमें इलेक्ट्रॉनों के जोड़े पाए जाते हैं, पेयर पाए जाते हैं, तो इस कारण क्या होता है कि उनका चुंबकीय आघूर्ण क्या हो जाता है, नेट जो चुंबकीय आघूर्ण है जीरो होता है। फिर नेक्स्ट ग्यारहवां क्वेश्चन है कि लौह चुंबकीय पदार्थों की आपेक्षिक पारगम्यता म्यू आर का मान होता है। अब ये देखो कई चार पांच क्वेश्चन है, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि इनको अच्छे तरीके से पढ़ लेना, अच्छे तरीके से याद कर लेना, ये चैप्टर के अंदर नहीं आए, ओनली क्वेश्चन के अंदर है। ठीक है, तो क्या होता है, आपको मैंने अभी बताया था लौह चुंबकीय के लिए क्या होता है, एक से बहुत ज्यादा बड़ा, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ब हो जाएगा। और आप देखो इसका आंसर क्या है, ब लौह चुंबकीय पदार्थों के लिए mu R very very greater than एक। ठीक है, फिर बारहवां है पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का ऊर्ध्वाधर घटक शून्य होता है। तो ऊर्ध्वाधर घटक शून्य कहाँ पर होता है? अब आप देखो कि ऊर्ध्वाधर घटक ये क्या, कौन सा घटक कह रहा है ये वाला ऊर्ध्वाधर, ये तो क्षैतिज होता है। अगर मैं आपको पेन की हेल्प से बताऊं तो ये ग्रीन और ये रेड है, तो ये क्षैतिज और ये ऊर्ध्वाधर घटक है। ठीक है, तो इसके कहने का मतलब है चलो क्षैतिज तो यहाँ पर रहते ही है, लेकिन ये वाला घटक जीरो कब होगा? ये वाला घटक जीरो तब हो सकता है, देखो ये दोनों घटक बनते कब हैं, जब आपका चुंबकीय क्षेत्र यहाँ कहीं, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा यहाँ कहीं बीच में हो ऐसे, ठीक है, यहाँ कहीं भी हो तो आपको पता है यहाँ पर क्या बनता है, थीटा कोण, ये कोस थीटा घटक बन जाता है, ये साइन थीटा घटक बन जाता है, बन जाता है ना। तो अब अगर मान लो आपका चुंबकीय क्षेत्र हो ही यहाँ पे सारा नीचे, ठीक है, ये वाला चुंबकीय क्षेत्र हो ही यहाँ पे, तो ये वाला घटक बनेगा ही नहीं अब, क्योंकि सारे सारे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा या सारा चुंबकीय क्षेत्र अब कौन सी दिशा में है, इस क्षैतिज दिशा में है, ऊर्ध्वाधर दिशा में है ही नहीं। तो अब देखो आप यहाँ पर ऑप्शन देखो क्या है। अब आप एक चीज ये याद रखनी पड़ेगी कि ये क्षैतिज वाले को अपने बोलते क्या थे, क्षैतिज वाला जो घटक होता था इसकी दिशा ये कहाँ पर होता था क्षैतिज वाला भी आप ऐसे बोल सकते हो कि ये क्या होता था जो आपके पास भौगोलिक निरक्ष है, ठीक है, उस पर होता था। भौगोलिक अक्ष क्या होता है? भौगोलिक अक्ष होता है ये वाला जो ऊपर अपने जो मान लो ऐसी पृथ्वी बनाई थी जब आपने, यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा याद करवा देता हूँ कि जो आपने यहाँ पर ऐसे पृथ्वी बनाई थी तो मैंने कहा था यहाँ पर इसके चुंबकीय ध्रुव होते हैं, ऊपर वाले को चुंबकीय उत्तरी ध्रुव और नीचे वाले को चुंबकीय दक्षिणी, लेकिन अंदर जो चुंबक होती है उसका साउथ और नॉर्थ होता है ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाता है कि अगर अपने क्या करें चुंबकीय सुई को या तो यहाँ पर ले जाएँ या यहाँ पर ले जाएँ तो चुंबकीय सुई बिल्कुल सीधी खड़ी हो जाती है। तो सीधी खड़ी है तो सारा जो चुंबकीय क्षेत्र है वो अब ऊर्ध्वाधर दिशा में है। लेकिन इन्होंने पूछा है कि ऊर्ध्वाधर दिशा का जो घटक है वो ज़ीरो कब होता है, तो ज़ीरो अब यहाँ पर होगा जो पृथ्वी की ये वाली लाइन होगी, और अपने इसको भौगोलिक निरक्ष या सॉरी चुंबकीय निरक्ष कहा था इसको, ठीक है। एक भौगोलिक होता है, एक चुंबकीय निरक्ष होता है, वो भौगोलिक से थोड़ा सा हटकर होता है, 11.3 डिग्री का कोण जो बोला था। तो पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का ऊर्ध्वाधर घटक शून्य कहां पर होता है? चुंबकीय ध्रुव पर। ध्रुव पर तो मैक्सिमम होता है, सुई बिल्कुल सीधी खड़ी हो जाती है। भौगोलिक ध्रुव पर, भौगोलिक ध्रुव पर भी नहीं होता, क्योंकि वहां पर भी क्या है, चुंबकीय क्षेत्र कोई ना कोई कोण बनाएगा। फिर चुंबकीय याम्योत्तर पर, तो याम्योत्तर क्या होता है कि जो चुंबक पृथ्वी के केंद्र पर जो आपने चुंबक मान रखी है तो उसमें से गुजरता हुआ एक तल, तो वो तल तो ये ऐसे ही गुजरेगा। और ये कौन सी बात होगी, ये बिल्कुल स्टार्टिंग वाली बात होगी भी चुंबकीय ध्रुव या चुंबकीय याम्योत्तर बात तो एक ही है कि चुंबकीय ध्रुवों से गुजरने वाला तल ही होता है और कोई नहीं। तो यहाँ पर अपने को ऑप्शन ही नहीं मिला भौगोलिक जो चुंबकीय निरक्ष का, तो आप कह सकते हो कि इसमें से कोई नहीं यहाँ पर ऑप्शन है, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन आप सोच नहीं सकते भी आया है यहाँ पर, ये कंपटीशन लेवल का क्वेश्चन है। तो अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि किसी पदार्थ के शैथिल्य पाश का क्षेत्रफल प्रदर्शित करता है, और ये मैंने आपको बताया भी था किसको प्रदर्शित करता है, क्यू बराबर वी एन ए फॉर्मूला इसका बताया था। पदार्थ के इकाई आयतन को इकाई चक्कर में चुंबकित करने पर ऊर्जा हानि, इकाई आयतन को और इकाई चक्कर में क्या है चुंबकित करने पर जो हानि होती है ऊर्जा की। और इसका आंसर देख लो आप, तेरहवें का ब आ रहा है, ये ब आंसर है, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर चौदह, स्थायी चुंबक बनाने के लिए स्टील का उपयोग करते हैं क्योंकि स्टील का क्या होता है, ठीक है, स्थायी चुंबक बनाने के लिए स्टील का उपयोग क्यों करते हैं, ऊर्जा का ह्रास कम होता है। ऊर्जा आप देखो भी, आप आपको मैंने स्टील और नरम लोहे का ग्राफ समझाया था, तो उसमें स्टील वाला जो ग्राफ आया था वो ज्यादा बड़ी पत्ती आई थी ऐसे, ठीक है, और जो नरम लोहे वाला आया था वो आपका ऐसे आया था, यहाँ पर ये वाला आया था, ठीक है। तो अब स्टील वाले का क्षेत्रफल ज्यादा है तो ऊर्जा का ह्रास तो इसमें कम हो ही नहीं सकता, तो ये ऑप्शन गलत है।
स्टील का घनत्व अधिक है, घनत्व वाली कोई बात ही नहीं आई थी, ये भी गलत है। स्टील के लिए अवशेष चुंबकत्व अधिक है, तो अवशेष चुंबकत्व वो वाला चुंबकत्व होता है कि जब बाह्य अपने चुंबकन क्षेत्र H का मान ज़ीरो कर देते हैं तो जो B का मान उसमें शेष रह जाता है उसको अपने अवशेष चुंबकत्व कहा था, ठीक है। तो अवशेष चुंबकत्व तो आप देखो कि नरम लोहे के लिए ज्यादा होता है, स्टील के लिए कम होता है, तो स्टील के लिए अवशेष चुंबकत्व भी ज्यादा नहीं होता। तो लास्ट क्या है, साधारण बाह्य चुंबक चुंबक चुंबकीय क्षेत्र से चुंबकत्व नष्ट नहीं होता है, तो यही ऑप्शन होगा जो बच गया। अब आप कहोगे कि सर इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि इधर वाला भी आपको क्या करना है, जो इसके अंदर चुंबकीय क्षेत्र बना है उसको जीरो करना है, तो आपको ज्यादा बाह्य चुंबकीय क्षेत्र लगाना पड़ेगा, मतलब ये आसानी से नष्ट नहीं होता जो इसके अंदर एक बार चुंबकीय क्षेत्र बन जाता है। हाँ, बनता थोड़ा कम है किसकी तुलना में, जो आपके पास नरम लोहे हैं या जो नरम लौह चुंबकीय पदार्थ है उनकी तुलना में स्टील में, लेकिन रहता क्या है वो ज्यादा टाइम है, मतलब उसको जीरो करना है तो आपको ज्यादा जोर लगाना पड़ेगा। तो इस कारण अपने स्थायी चुंबक बनाने के लिए स्टील का क्या करते हैं, उपयोग करते हैं। तो क्यूरी ताप पर लौह चुंबकीय पदार्थ हो जाता है, ये क्वेश्चन आधा ही छपा है यहाँ पर, तो आप इसको याद रख लेना। क्यूरी ताप पर लौह चुंबकीय पदार्थ क्या हो जाता है, क्या था क्यूरी का नियम, क्यूरी ताप क्या था, लौह चुंबकीय पदार्थ अनुचुंबकीय में परिवर्तित हो जाता है। तो सही ऑप्शन है यहाँ पर अनुचुंबकीय होगा, आप बुक में देखना, तो अनुचुंबकीय आप इसका आंसर दे सकते हो। भी अनुचुंबकीय पदार्थ में क्या हो जाता है, वो चेंज हो जाता है। लौह चुंबकीय पदार्थ जब अपने ताप बढ़ाते हैं तो उसकी चुंबकीय प्रवृत्ति कम होती जाती है, chi M is equal, chi M proportional to one upon T या काई बराबर सी टी, ये आपने पढ़ा था, ठीक है। तो ये आपके MCQ हो गए यहाँ पर कंप्लीट। अब नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर वन जो आपके हैं छोटे यानी अति लघुत्तरात्मक, ठीक है। तो एक चुंबकीय सुई जो ऊर्ध्वाधर तल में घूमने के लिए स्वतंत्र है, यदि भूचुंबकीय उत्तर या दक्षिण ध्रुव पर रखी है तो यह किस दिशा में संकेत करेगी। तो मतलब कि इन्होंने ये कहा है कि एक चुंबकीय सुई ऊर्ध्वाधर तल में घूमने के लिए स्वतंत्र है, मतलब ऐसे घूम सकती है ये वाली सुई, ठीक है। तो अब इसको चाहे तो आप क्या करो, उत्तरी ध्रुव पर ले जाओ चुंबक भूचुंबकीय, या दक्षिण ध्रुव पर ले जाओ चुंबकीय, तो ये क्या है, किस दिशा में संकेत करेगी। तो अगर तो आप उत्तरी ध्रुव पर लेके गए हो तो उत्तरी ध्रुव पर आपको पता है पृथ्वी का जो चुंबकीय क्षेत्र है उसका एस पोल होता है उत्तरी ध्रुव पर, ठीक है। तो इसका नॉर्थ पोल नीचे होगा, साउथ ऊपर होगा, लेकिन ये सीधी खड़ी होगी ऐसे। लेकिन अगर आप दक्षिणी ध्रुव पर ले जाओगे तो ये घूम जरूर जाएगी, लेकिन खड़ी सीधी रहेगी। अब इसके क्या है, उत्तरी ध्रुव दक्षिणी ध्रुव ऊपर आ जाएगा और उत्तरी ध्रुव क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा, ऐसे होगा, ठीक है। तो अब ये इसके कहने का मतलब है कि चुंबकीय सुई ऊर्ध्वाधर दिशा में, ऊर्ध्वाधर मतलब ऐसे खड़ी हुई दिशा में संकेत करेगी, क्योंकि भूचुंबकीय ध्रुवों पर नति कोण का मान क्या होता है, 90 डिग्री होता है। नति कोण क्या होता है, क्षैतिज के साथ बनाया गया कोण। तो जब सुई सीधी खड़ी है तो क्षैतिज के साथ ही कितना कोण बनाएगी, 90 डिग्री का कोण बनाएगी। समझ आई बात।
अब नेक्स्ट है बच्चों, चुंबकीय पदार्थ के प्रकार का नाम लिखो जिसका व्यवहार साधारण ताप में परिवर्तन पर निर्भर नहीं करता, ठीक है, कि जो ताप पर निर्भर नहीं करते जिनका जो चुंबकीय व्यवहार है, तो ऐसे एक ही पदार्थ है, कौन सा है वो? प्रतिचुंबकीय। क्योंकि लौह चुंबकीय और अनुचुंबकीय पर तो ताप का प्रभाव बताया था, एक एक के लिए क्या था, क्यूरी ने नियम दिया था और दूसरी के लिए क्यूरी वाइस ने। क्यूरी ने जो नियम दिया था वो अनुचुंबकीय पदार्थों के लिए दिया था और क्यूरी वाइस ने जो नियम दिया था वो लौह चुंबकीय के लिए दिया था, और क्यूरी ताप भी लौह चुंबकीय पदार्थों के लिए परिभाषित होता है। तो इस प्रकार जो प्रतिचुंबकीय पदार्थ है उस पर ताप का प्रभाव नहीं पड़ता है। फिर क्वेश्चन नंबर आता है तीन, चुंबकीय विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर नति कोण में किस प्रकार परिवर्तन होता है? कि विषुवत रेखा से मतलब कि जो भूमध्य है बिल्कुल ऐसे पृथ्वी के बीच वाला पार्ट है। आप अगर मैं यहाँ पर डायग्राम के थ्रू आपको बताऊं तो ये कह रहा है कि चुंबकीय विषुवत रेखा, ये चुंबकीय निरक्ष है और ये क्या है, चुंबकीय अक्ष है। तो ये कह रहा है कि यहाँ से चुंबकीय निरक्ष से जब अपने क्या है इस ध्रुवों की ओर जाएंगे तो नति कोण में क्या परिवर्तन होगा। और आपको पता है जैसे जैसे ध्रुवों की ओर जाते हैं नति कोण बढ़ता जाता है और ध्रुवों पर जाके 90 डिग्री हो जाता है। और इस विषुवत रेखा पर या विषुवत जो चुंबकीय विषुवत रेखा है उस पर क्या हो जाता है, इसका मान जीरो डिग्री होता है। तो जीरो से नब्बे तक ये बढ़ता है। एक चीज आप याद रख लो, जो पृथ्वी की भूमध्य रेखा है वो ये वाली है, ये चुंबकीय है, यानी क्योंकि जो चुंबक है पृथ्वी के अंदर अपने अगर मान लें, या वैसे तो नहीं पड़ी हुई, लेकिन अगर मान ले कि चुंबक पड़ी है तो वो थोड़ी टेढ़ी पड़ी हुई है, और ये वाला दोनों के बीच जो कोण है ये 11.3 डिग्री का कोण होता है। फिर नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चार की एक पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति माइनस पॉइंट जीरो एट फाइव है, यह किस प्रकार का चुंबकीय पदार्थ है? तो माइनस मैंने आपको अभी बताया था पिछले तीन, तीसरा क्वेश्चन आ गया। तो नेगेटिव क्या होता है, किसके लिए होता है, प्रतिचुंबकीय पदार्थ के लिए होता है। देखो बच्चों, ये अगर इसमें आपको डाउट है ना, तो अगर मैं मेरे वाले नोट्स अगर पुराने पढ़े हैं ना, तो उसमें एक सारणी बनी हुई है जिसमें इन तीनों के गुणों की तुलना कर रखी है। तो वो सारणी में आपको क्या है कि इस पर जो टेलीग्राम चैनल है उस पर अवेलेबल करवा दूंगा आपको, समझ आई बात। फिर नेक्स्ट है कि धारणशीलता किसे कहते हैं। धारणशीलता आपको पता है, धारण कर लेता है वो जितना चुंबकीय क्षेत्र। तो पदार्थ में चुंबकन क्षेत्र यानी एच हटाने पर चुंबकत्व यानी बी का जो शेष मान रह जाता है, इस गुण को क्या बोल देते हैं, धारणशीलता बोल देते हैं। फिर नेक्स्ट है अनुचुंबकीय पदार्थों के दो उदाहरण दीजिए। तो अनुचुंबकीय पदार्थों के दो उदाहरण आप कोई भी दे सकते हो, मैंने आपको काफी उदाहरण बताए थे, यहाँ एल्यूमिनियम और क्रोमियम दे रखा है, आप कोई भी दो उदाहरण दे दो, ठीक है। फिर चुंबकीय याम्योत्तर किसे कहते हैं, तो ये आपको मैंने बताया था कि वह ऊर्ध्वाधर तल जो क्या है चुंबकीय अक्ष से गुजरता हो या चुंबक के ध्रुवों से, जो ध्रुवों को मिलाने वाली रेखा क्या होती है, अक्ष होती है। तो वो क्या होता है, उसके ऊर्ध्वाधर अक्ष होता है और तल होता है, काल्पनिक होता है जो स्वतंत्रता पूर्वक लटके हुए या चुंबकीय सुई ठहरी हुई उसके अक्ष से गुजरता है, उस इस तल के समांतर खींचे जा सकने वाले अन्य तल भी चुंबकीय याम्योत्तर कहलाते हैं, ठीक है। तो ये आप सिंपल परिभाषा जो मैंने आपको बताई है, नोट्स में दे रखी है, वो आप वो भी लिख सकते हो, ठीक है।
पृथ्वी के नति कोण के मान जीरो और नब्बे डिग्री कहाँ पर होते हैं? तो नति कोण ये फिर से आ गया, तो नति कोण का मान जीरो डिग्री विषुवत रेखा पर होता है, भूचुंबकीय और भूचुंबकीय ध्रुवों पर क्या होता है, नब्बे डिग्री होता है। फिर क्वेश्चन है यहाँ पर कि माध्यम की चुंबकीय पारगम्यता और चुंबकीय प्रवृत्ति में संबंध लिखो, म्यू बराबर mu zero one plus chi होता है, ठीक है। अब एक चीज आप यहाँ पर ये देखो, कई बच्चों को ये चीज थोड़ी अजीब लग सकती है कि सर ये फॉर्मूला कहाँ से आया। ये मेरे अब याद आया है कि ये फॉर्मूला कहाँ से आया, आपने जो फॉर्मूला पढ़ा था वो है ये वाला पढ़ा था। तो अब ये फॉर्मूला यहाँ से बना कैसे कि अगर मैं इस म्यू जीरो को इसके नीचे ले जाऊँ तो म्यू माध्यम बटा में म्यू जीरो आपके पास म्यू आर बन जाएगा, और ये किसके बराबर बन जाएगा, वन प्लस काई माध्यम के लिए। ये माध्यम के लिए फॉर्मूला बन गया। तो काई एम का मान जब आप निकालोगे तो ये म्यू आर माइनस वन आ जाएगा। बना इसी फॉर्मूले से है, लेकिन डायरेक्टली आपके नहीं दिया हुआ, ये मेरे अभी याद आया तो आपको बता दिया मैंने, आपको कंफ्यूज नहीं होना है स्टार्टिंग वाले क्वेश्चंस में। फिर ध्रुव सामर्थ्य का मात्रक लिखो, तो ये मात्रक वैसे ही क्वेश्चन नहीं था, चलो एम्पियर इंटू मीटर होता है, ठीक है, ये आपके पेपर में सिलेबस में नहीं है। फिर नेक्स्ट है उस स्थान पर नति कोण कितना होगा जहां पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का ऊर्ध्वाधर घटक और क्षैतिज घटक का अनुपात एक बटा अंडररूट तीन है। तो अब आपको जैसा क्वेश्चन में दिया हुआ है वैसा आप रख दो इसमें। ऊर्ध्वाधर घटक आपको, सॉरी क्षैतिज घटक, पहले ऊर्ध्वाधर दिया हुआ वर्टिकल और क्षैतिज हॉरिजॉन्टल, तो B V upon B H आपके पास एक बटा अंडररूट तीन दिया, बी वी ऊर्ध्वाधर, अब देखो ऊर्ध्वाधर ऊपर वाला होता है, पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र अगर बी यहाँ पर है तो ये वाला क्षैतिज घटक और ये वाला ऊर्ध्वाधर, तो बी वी ये वाला और इसके साथ ये कोण थीटा बनता है, तो ये थीटा कोण बनता है तो इधर वाला कोस थीटा और ये साइन थीटा, तो B V B sine theta और B H B cos theta, ये एक बटा अंडरूट तीन के बराबर है, बी से बी कैंसिल, तो टेन थीटा बराबर एक बटा अंडरूट तीन, और आपको पता है टेन तीस डिग्री का मान क्या होता है, एक बटा अंडरूट तीन होता है, तो यहाँ पर अगर थीटा आपने निकाले तो वो क्या आ जाएगा, तीस डिग्री आ जाएगा। इस प्रकार सॉल्व कर सकते हैं। फिर चुंबकीय शैथिल्य क्या है, चुंबकीय शैथिल्य क्या होता है कि आपको पता है लौह चुंबकीय पदार्थों के लिए चुंबकन तीव्रता और चुंबकन क्षेत्र, चुंबकन तीव्रता की चुंबकन क्षेत्र एच से पीछे रह जाने की प्रवृत्ति। चुंबकीय चुंबकन तीव्रता मतलब जो आपके पदार्थ के अंदर जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है बी, वो एच से पीछे रह जाता है, ये मैंने आपको बताया भी था, और इसी को ही अपने क्या बोल देते हैं, चुंबकीय शैथिल्य बोल देते हैं, ठीक है। फिर उस स्थान पर नति कोण का मान क्या होगा जहां पर पृथ्वी के क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर घटक समान है। अब ये इसके जैसे ही क्वेश्चन आ गया, बस इसमें थोड़ी सी लैंग्वेज चेंज कर दी इन्होंने, तो आपको बी वी और बी एच बराबर कर देने हैं, तो बी से बी कैंसिल और साइन थीटा और कोस थीटा बराबर, या तो आप इसको साइन थीटा से भाग दे दो दोनों तरफ, या कोस थीटा से भाग दे दो, तो दोनों तरफ कोस थीटा से भाग दिया तो यहाँ साइन बटा कोस क्या बना टेन, और इधर कोस से कोस कैंसिल, तो टेन थीटा बराबर एक और टेन थीटा बराबर क्या आ गया पैंतालीस डिग्री। या आपको पता है साइन थीटा और कोस थीटा के मान बराबर कब होते हैं, जब थीटा का मान क्या हो पैंतालीस डिग्री हो, तो आपके पास क्या आ जाएगा थीटा बराबर पैंतालीस डिग्री, नति कोण पैंतालीस डिग्री होगा। और कई बच्चों के दिमाग में ऐसे भी आ सकता है कि सर एक सौ अगर अपने 35 डिग्री की बात करें तो वो भी क्या होता है, वहाँ पर भी बराबर होंगे। लेकिन बच्चों क्या है कि आपको पता है जो नति कोण है उसका मैक्सिमम मान 90 डिग्री होता है चुंबकीय ध्रुवों पर, ठीक है। इसका हमेशा न्यून कोण लेते हैं, जीरो से 90 डिग्री के बीच ही मान लेंगे इसका, तो आपको वही मान यहाँ पर लेना पड़ेगा। समझ आई बात? तो अब आप देखो इसमें मैंने कई क्वेश्चन छोड़ रखे हैं। ये देखो बारहवां, चौदहवां, ग्यारहवां, दसवां, नौवां, स्टार्टिंग वाले तो सारे ही थे। अब हो सकता है इसके बाद भी कोई पंद्रहवां, सोलहवां पढ़े हों। और यहाँ आप ऊपर देखो तो ऊपर भी मैंने कई क्वेश्चन यहाँ पर छोड़ रखे हैं। जैसे पाँचवें के बाद सीधा आठवां आ गया, छठा सातवां छोड़ रखा है क्वेश्चन। जैसे पहला नहीं है, दूसरा, दूसरे के बाद डायरेक्ट तीसरा तो चलो है ही, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां इसमें नहीं है। तो ये मैंने उसी के अकॉर्डिंग तैयार किए हुए हैं जो आपके सिक्सटी परसेंट सिलेबस में हैं क्वेश्चन। तो आप ये ये वाले क्वेश्चन कर लो। आप अब आप देखो इसमें मेरी मेहनत लगती है या नहीं लगती। मुझे क्वेश्चन छांट छांट के उनको सबसे पहले मैं कंप्यूटर में माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो होता है उसमें इनको सेट करता हूँ पहले क्वेश्चंस को सारों को, ठीक है, लाइन वाइज स्क्रीनशॉट ले लेके फिर उसको सेट करके और फिर आपको क्या है ये पीडीएफ मैं उसका तैयार करता हूँ, वर्ड में फाइल बना के फिर उसका पीडीएफ बनाता हूँ। तो इससे क्या होता है सारा आपको डिटेल। तो आपको तो लगता है कि सर हमें पढ़ा नहीं रहे, अपलोड नहीं कर रहे, नोट्स नहीं हमें दे रहे या और है, तो बच्चों मेहनत इसमें भी लगती है, ठीक है। हाँ ऐसा है नोट्स की तुलना में थोड़ी कम लगती है क्योंकि नोट्स में भी तो मैं यही चीज़ें लिखने वाला हूँ और अगर लिखी लिखाई मुझको मिल गई तो आपका सिलेबस जल्दी पूरा आ जाएगा। तो आज की वीडियो में बच्चों इतना ही था, मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में अपने न्यूमेरिकल करेंगे और न्यूमेरिकल भी इस यहीं पर करेंगे क्योंकि इसके ज़्यादा बड़े न्यूमेरिकल नहीं है, कोई बोर्ड पर समझने वाला न्यूमेरिकल नहीं है, डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड न्यूमेरिकल है। तो ये वो सारे न्यूमेरिकल एक ही आपको वीडियो में कंप्लीट करवा दूंगा, समझ आई, ज़्यादा माथा नहीं मारेंगे अपने। तो आज की वीडियो में बच्चों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day प्यारे बच्चों।